तो क्वेश्चन है, जही में, 2020, 7th जन, सिफ 2 का, क्वेश्चन कह रहा है, let X is equal to N belongs to capital N, N lies between 1 to 50, if A, N belongs to X, N is a multiple of 2, and if B, N belongs to X, N is a multiple of 7, then the number of elements is the smallest subset of X containing both A and B, देखो, A कह रहा है, multiple of 2, तो A is equal to कितना है, total, natural number लगता रहा है, तो 50 वटा 2 निकाल लिया, तो कितना आ गया, 25, similarly B के लिए क्या करेंगे, 7 तक कह रहा है, तो 50 वटा 7, तो 69 तो total 7 elements आएगा, ठीक है, यह आ गया, और कह रहा है, कि हमें बताना है, smallest subset of X containing both A and B, number of elements उसमें बताना है, ठीक है, तो आप इसमें से, smallest subset of A क्या हो जाएगा, इन दोनों का sum और जो इनके बीच common, जो दोनों contain करें, तो देखो, साथ दोनी 14 होता है, तो 50 वटा 14 अगर हम कर लिए, 14 या 42, ठीक है, तो यह subtract कर दो, इन दोनों के जोडने के बाद, तो 25 प्लस 7 माइनस 3, क्योंकि यह दोनों बार इसमें आ गया, जैसे एक बता देता हूँ, 14 और इसमें भी 14 आएगा, तो इस वज़ए से यह total ऐसे 3 संख्या होंगे, ठीक है, 14 होगा, 28 होगा, फिर 42 होगा, आप देख लो, इसमें भी रहेगा, इसमें भी रहेगा, इसलिए इसको subtract रहे, तो 25 साथ 32 माइनस 39, तो यह 29 इसका correct answer है, ठीक है, तो इस कदर इसको solve करना था,